ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, पूजन धर्म संस्कार चैनल में आपका स्वागत है। दर्शकों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि देवी गंगा को सबसे पवित्र माना जाता है। देवी गंगा हिंदू धर्म में मुक्तिदायिनी माना जाता है। हमारे पूर्वज की अस्थि विसर्जन करने से पूर्वजों की आत्मा को शांति प्रदान होती है। मित्रों, मैं हाजिर हूँ इस एपिसोड में आपको देवी गंगा की धरती की अवतरण की कथा लेकर। ये गंगा में माता श्री हिमालय पर्वत से गोमुख से होते हुए ऋषिकेश, गंगोत्री, यमुनोत्री होते हुए हरिद्वार और उसके बाद जो बनारस, इलाहाबाद इत्यादि होकर ये बंगाल की खाड़ी में जाकर ये विलुप्त हो जाती है। इस गंगा माता के महात्म को आपको बताने जा रहा हूँ। गंगा माता का महात्म जैसा कि शास्त्रों में बताया गया है, वाल्मीकि रामायण के अनुसार माँ गंगा का जन्म तो ब्रह्मलोक में भगवान विष्णु के चरण पादुका धोने पर हुआ था और स्वर्गलोक से धरती पर। एक समय की बात है, इस धरती पर राजा बलि चक्रवर्ती राजा होते थे। पूरी धरती का स्वयं अधिकार था। उस समय भगवान वामन रूप आकर राजा बलि से काल के अनुसार राजा बलि के यहाँ भगवान श्री विष्णु वामन अवतार लेकर तीन पग पृथ्वी के दान लेने के लिए आए थे। उस समय भगवान वामन अवतार ने एक पेड़ से जो है भगवान की धरती नाप ली थी, दूसरे पेड़ से भगवान ने ब्रह्मलोक में, स्वर्गलोक में, ब्रह्मपुरी में भगवान ब्रह्मा के करमंडल से द्वारा विष्णु के चरण पादुका धोकर गंगा का जन्म होता है। उस जल से जो है भगवान उसको अपने करमंडल में धारण करते हैं। उस समय उस जल को गंगा का जन्म माना जाता है। इसीलिए भगवान की विष्णु पदी का माना जाता है। तभी से माँ गंगा स्वर्ग में निवास करती है और माँ गंगा स्वर्ग में ब्रह्मा के स्थान पर रहती है। मित्रों, इस प्रकार से गंगा का जन्म होता है भगवान विष्णु की चरण कमल धोकर। एक समय राजा सगर अपने राज्य में अयोध्यापुरी में राज करते हैं। राजा सगर को निसंतान का बहुत चिंतित रहते हैं, मगर राजा सगर को दो स्त्रियां होती हैं, पर दोनों स्त्रियों से कोई संतान नहीं होती है। राजा हिमालय में प्रभु राम श्रवण नामक नाम स्थान पर पुत्र प्राप्ति के पुत्र प्राप्ति के लिए हिमालय में तपस्या करने के लिए जाते हैं। मित्रों, वहाँ पहुंचकर दोनों अपनी पत्नी सहित महर्षि भृगु की तपस्या में लीन हो गए, लीन हो जाते हैं। वह कुछ वर्षों तक वहाँ तपस्या करते हैं। बाद में महर्षि भृगु को अपने भृगु ऋषि भगवान की कृपा से उन्हें दोनों पत्नियों को आशीर्वाद देते हैं। दोनों ही अनेक पुत्र होने का भगवान महर्षि भृगु उनको आशीर्वाद देते हैं। परंतु महर्षि भृगु यह भी कहा कि राजा एक पत्नी को एक ही पुत्र उत्पन्न होगा जो राजा का सगर सगर वंश को आगे ले जाएगा, बढ़ाएगा, और दूसरी पत्नी साठ हजार पुत्रों को आठ हजार सगर पुत्र उत्पन्न होंगे, जन्म लेंगे। राजा सगर की पत्नी के मन में संशय उत्पन्न हुआ कि कौन एक पुत्र को उत्पन्न करेगी और कौन साठ हजार पुत्रों को उत्पन्न करेगी। महर्षि भृगु ने कहा, एक तुम में से दोनों की इच्छा पर यह बात निर्भर है। महर्षि की बात सुनकर रानी केशी के मन में वंश बढ़ाने के लिए एक पुत्र उत्पन्न करने की इच्छा उत्पन्न होती है और रानी सुमति ने साठ हजार पुत्रों की मन में कामना करती है। समय के काल अनुसार समय बीतता जाता है और रानी केशनी केशनी को एक पुत्र उत्पन्न जन्म होता है जिसका नाम असमंजय था। और रानी सुमति एक टोकरा उत्पन्न हुआ जिसे देखकर राजा सगर चिंता करने लगे, परंतु उसे तोड़ा गया तो उसमें से छोटे छोटे बालक उत्पन्न हुए। गड़े का पालन पोषण किया गया तो साठ हजार सगर पुत्र युवा और जवान हुए। तो राजा सगर का बड़ा पुत्र असमंजय जो था वो दुराचारी हो गया। राजा सगर असमंजय की व्यवहार के कारण बहुत चिंतित हुए। वह परेशान होते थे कि उसके दुर्व्यवहार से। इस चिंता में असमंजय ने की शादी ब्याह करवा दिया। राजा सगर ने विवाह के बाद सुधर जाएगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ। असमंजय अपने राज्य में उसे राजा ने अपने पुत्र को निर्वासित कर दिया और असमंजय की पत्नी ने एक पुत्र को जन्म दिया जिसका नाम अंशुमान था। बड़ा यु बड़ा होने पर युवा होने के बाद असमंजय का पुत्र अंशुमान सदाचारी पराग पराक्रमी तथा उस उसके बाद राजा सगर को असमंजय के अश्वमेघ यज्ञ करने की मन में कामना उत्पन्न हुई। यज्ञ करने के लिए राजा सगर निर्णय ले लिया। हिमालय के विंध्याचल में विशाल और भव्य यज्ञ का आयोजन किया और देवताओं को हवन हवन करके आहुति प्रदान की और सभी देवताओं को प्रसन्न किया। अश्वमेघ के यज्ञ के घोड़े को खुला छोड़ दिया। जहाँ जहाँ वह घोड़ा जिस जिस राज्य में जाता, वहाँ वहाँ उसे राजा प्रसन्नचित होकर उसे छोड़ देते। किसी ने भी राज्य के राजा को घोड़े को रोकने की सामर्थ्य नहीं की, परंतु अश्वमेघ यज्ञ को सफल होने के डर से देवताओं के राजा भगवान इंद्रदेव को डर लगने लगा कि मेरा इंद्र आसन नहीं छीना जाए, छीन लिया जाएगा। इसलिए इंद्रदेव ने रूप बदलकर अश्वमेघ यज्ञ के घोड़े को छल से चुरा लिया और पाताल लोक में ले जाकर कपिल देव मुनि के आश्रम में बाँध दिया। कपिल देव मुनि अपने आश्रम में दया, ध्यान में, भक्ति में लीन थे। इंद्र यशमान इधर इस यशमान घोड़े को ढूँढने लगे, परंतु घोड़ा नहीं मिला। आयुष्मान ने पिता राजा का, राजा सगर यह बात बतलाई कि फिर राजा सगर ने अपने साठ हजार पुत्रों को बुलाकर कहा, आज्ञा दी कि अश्वमेघी यज्ञ के अश्व के घोड़े को ढूंढ के लाओ, तीनों लोकों में कहीं भी हो ढूंढ कर लाओ। पिता की आज्ञा पाकर साठ हजार सगर पुत्र धरती को खोदने लगे। खोदते खोदते पूरी धरती को खत्म तहस नहस कर दिया। इस बीच वह ढूंढते हुए पाताल लोक में जा पहुँचे, जहाँ कपिल मुनि का आश्रम था। जहाँ कपिल मुनि के पीछे अश्वमेघ के यज्ञ के घोड़े को बंधा हुआ देखकर कपिल मुनि को ही अश्व चुराने वाला चोर समझकर दुर्वचन कहा कहने लगे और मारने बढ़े। इससे कपिल मुनि को क्रोध उत्पन्न हुआ आया और सभी साठ हजार सगर पुत्रों को जलाकर भस्म कर दिया। इस बीच राजा सगर को अपने साठ हजार पुत्रों की की चिंता सताने लगी। अपने पुत्रों को अंशुमान को बुलाकर बोला कि अपने चाचा को ढूंढ के लाओ। अंशुमान पूरी पृथ्वी पर ढूंढते ढूंढते पाताल लोक में जा पहुंचा, जहाँ कपिल मुनि का आश्रम था। अंशुमान वहाँ क्या देखता है, उनके साठ हजार सगर पुत्रों के राख के ढेर हैं और सामने वह यज्ञ का घोड़ा जो बंधा हुआ है। अंशुमान की नज़र गरुड़ पर पड़ी। अंशुमान कहा कि अपने चाचाओं को तर्पण करना चाहता हूँ और पास जलाशय भी नहीं, कृपा कर बताएं इन राजकुमारों की मृत्यु को कोई समाचार हो तो बतलाएं। गरुड़ जी ने कहा, सारी बात बतलाई कि कैसे इंद्रदेव ने यज्ञ का घोड़ा चुराकर कपिल देव मुनि आश्रम बांध दिया। फिर कहा, इनकी मुक्ति के साधारण जल से नहीं होगी, इसलिए तुम्हें माँ गंगा जो स्वर्ग लोक से धरती पर लाना होगा। वही इन साठ हजार सगर पुत्रों की राखों को माँ गंगा छूने मात्र से ही इनकी मुक्ति और उद्धार हो जाएगा। ये सारी बात अंशुमान को बताई। राजा अंशुमान राजा सगर बतलाई। राजा सगर ने दुखी मन से यज्ञ पूरा किया और सारा राज्य अंशुमान को देकर माँ गंगा को लाने के लिए तपस्या करने वन में चले गए। कुछ वर्षों बाद तपस्या लीन तपस्या में लीन और स्वर्ग सिधार गए, उनकी मृत्यु हो गई। कुछ वर्षों बाद अंशुमान ने भी देवी गंगा लाने के लिए तपस्या की, परंतु वह भी स्वर्ग सिधार गए, उनकी मृत्यु हो गई। और अंशुमान के
अंशुमान के पीछे राजा दिलीप हुए जो राजा हुए। उसके बाद राजा भगीरथ आए।
अयोध्या राजा बने और आगे चल के राजा दिलीप पुत्र भगीरथ बड़े हुए और राजा का सारा भार संभला कर राजा दिलीप भी गंगा लाने तपस्या करने वन में चले गए, परंतु वह भी स्वर्ग सिधार गए और उनकी मृत्यु हो गई। राजा भगीरथ बड़े धर्म प्रिय और पराक्रमी थे, परंतु उनके दो कोई संतान नहीं थी। राजा भगीरथ अपना राज्य मंत्रियों तो देकर वह माँ गंगा को लाने तपस्या कर वन में चले गए। भगीरथ कठोर तपस्या बाद फिर वर्ष वर्षों बाद उपरांत वह भगवान ब्रह्मा जी प्रसन्न हुए और ब्रह्मा जी ने कहा, वर मांगो भगीरथ। तो भगीरथ जी ने कहा कि मैं प्रभु मेरे पूर्वज जो सगर पुत्रों को गंगा जल प्राप्त हो, जिससे उनका मुक्ति और उद्धार प्राप्त हो। तो ब्रह्मा जी ने कहा, देवी गंगा धरती आने से एक समस्या है। देवी गंगा वेग व तेज बहुत ज़्यादा है। वह जब धरती पर आएगी तो वह धरती का उसका वेग व तेज नहीं सहन कर पाएगी और वह धरती फाड़ कर पाताल लोक में चली जाएगी। इसीलिए राजा भगीरथ आप अगवा भगवान शंकर देवाधिदेव भगवान को आप प्रसन्न करें, जिससे माँ गंगा का भार भगवान शंकर अपने सिर पर जटाओं में माँ गंगा स्थान प्राप्त कर धरती लोक पर छोड़ें दें।
कि भगवान शंकर में ही है। इतना वह कहकर भगवान ब्रह्मा अपने लोक को चले गए। फिर भगीरथ ने तपस्या नहीं छोड़ी। श्री भगीरथ जी ने अपना साहस नहीं छोड़ा और पैर के अंगूठे से खड़े होकर भगवान शंकर जी की कठिन तपस्या आराधना प्रारंभ कर दी। कुछ वर्षों उपरांत भगवान शंकर प्रसन्न हो गए और भगीरथ जी तुम्हारी मनोकामना पूर्ण करने के लिए देवी गंगा अपनी जटाओं स्थान देंगे। इस सूचना माँ गंगा लगी, वह क्रोधी क्रोधित हो गई, क्योंकि स्वर्ग लोक लोग माँ गंगा धरती पर नहीं आना चाहती थी। गंगा में सोचा अपने तेज व प्रचंड वेग से मैं भगवान शिव ब्रह्मा के बहाकर पानी में पाताल लोक ले जाऊंगी। इस बात का पता भगवान शंकर को पड़ा तो भगवान शंकर ने देवी गंगा का अहंकार तोड़ा और देवी गंगा को जटाओं में जकड़ लिया। गंगा माता भगवान शंकर की जटाओं में लुप्त होने लगी। इतने में राजा भगीरथ भगवान भोलानाथ की स्तुति करने लगे और भगवान प्रसन्न प्रसन्न किया और भगवान से वर मांगा। फिर गंगा को जटाओं से रास्ते भगवान शंकर ने धीरे धीरे करके एक जटा से ज़मीन पर छोड़ा और माँ गंगा धीरे धीरे वो पृथ्वी लोक में आने लगी। देवी गंगा की सात धाराएं हो गई। पहली दाहिनी, दूसरी पावनी, तीसरी नलिनी, चौथी सचूसी, पांचवी सीता और छठी सिंधु और सातवीं धारा जो भगवान ने नीचे छोड़ी वह सातवीं धारा राजा भगीरथ के पीछे पीछे कपिल मुनि आश्रम में चलने लगी। जिधर जिधर भगीरथ जाते थे उधर उधर माँ गंगा जी जाने लगी। जो भी गंगा का स्पर्श करता वह भवमुक्ति से छूट जाता था और मुक्त होता था। इतने में माँ गंगा ऋषि जानवी की तपो आश्रम में माँ पहुँची। इतने में माँ गंगा ऋषि जानवी की तपो आश्रम पहुँची, जहाँ ऋषि जानवी यज्ञ कर रहे थे। वहाँ यज्ञ वेदी सामग्री सहित सब वहाँ बहा कर ले गई। तब माँ गंगा को ऋषि जानवी क्रोधित हो गए और देवी गंगा को अपने तपोबल से सारी साम गंगा माता को पी लिया। राजा भगीरथ ऋषि जानवी की पूरी बात बतलाई। कहा, राजा सगर पुत्र उद्धार के लिए देवी गंगा को स्वर्ग लोक से धरती से लाए हैं, आप क्षमा करें और देवी गंगा को मुक्त करें। इस तरह राजा भगीरथ ऋषि चरण वंदन करने लगे। ऋषि जानवी ने माँ गंगा को अपने कान के रास्ते मुक्त कर दिया और इस प्रकार देवी गंगा का एक नाम जानवी पड़ा। फिर राजा भगीरथ वहाँ चल पड़े जहाँ कपिल मुनि के आश्रम पहुँचे पहुँच गए। राजा साठ हजार सगर पुत्रों की राख स्पर्श और छूने मात्र से उनकर उनका उदार और सुधार हो गया और मुक्ति परम पदवी को प्राप्त हुए। भगवान ब्रह्मा ने राजा भगीरथ को वरदान दिया और तुम्हारे पूर्ण प्रताप से जो भी इस गंगा जल को स्नान करेगा और पान करेगा वह सब पाप बाधाओं से मुक्त हो जाएगा। जब तक माँ गंगा धरती लोक में प्रभावित होती रहेगी तब तक सार राजा भगीरथ का नाम माँ गंगा से जुड़ा रहेगा। इसीलिए मित्रों, माँ गंगा को आज भी राजा भगीरथ के नाम से भागीरथी से नाम से ही जाना जाता है। और ये हिमालय पर्वत के जो है गोमुख से स्थान से ये प्रारंभ होती है और उसके बाद ये हर की पौड़ी, गंगा, हरिद्वार इत्यादि सभी राज्य के स्थानों में होते हुए जो है ये बंगाल के खाड़ी में विलुप्त हो जाती है। तभी से माँ गंगा को भगवान शंकर ने अपनी जटाओं में स्थान दिया है और तभी से माँ गंगा को भगवान भोले भंडारी से जुड़ा हुआ नाम दिया जाता है। हर हर महादेव शिव शंभू, हर हर महादेव शिव शंभू। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब किएगा और शेयर करिएगा दोस्तों मित्रों। जय श्री कृष्णा।